Hello guys, this is Yash. तो हम लोग पढ़ रहे थे Constitutional Development of India, जिसमें आज हम लोग पढ़ेंगे क्राउन शासन, या इसे आप लोग महारानी का शासन कह दो या ब्रिटिश सरकार का शासन कह दो। तो इसे भी हम लोग जो है मज़ेदार, झक्कास और डिटेल में एनिमेशन के साथ समझेंगे। अगर आपने इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है, जल्दी से जाकर उसे देखिए, तभी आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ पाएगा। और इस वीडियो को पूरा देखना क्योंकि इस पार्ट से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और लास्ट में मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पी वाई क्यूज भी ऐड किए हैं, तो आप उसको जरूर लगाना। तो चलिए बिना देरी किए हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। तो ये ताज शासन अठारह से उन्नीस तक चला और शुरू हुआ अठारह के भारत सरकार अधिनियम से, और इसके बाद कई सारे एक्ट आए जिन्हें हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अठारह के एक्ट का बैकग्राउंड कंसेप्ट देखते हैं, ध्यान से सुनो। देखो हुआ क्या, अठारह के एक्ट के बाद सन अठारह की क्रांति हुई और हम लोगों ने अंग्रेजों की वाट लगा दी। हालांकि बाद में इसे दबा दिया गया था, पर इस विद्रोह ने वर्ल्ड में अलग-अलग मीडिया में हिंदुस्तानियों की पावर को दिखा दिया था और ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटिश सरकार की खूब बदनामी हुई। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ईस्ट इंडिया कंपनी से कहा गजब बेइज्जती है, तो अपनी इज्जत बनाए रखने के लिए उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी के उन कामों को सर्च किया, यानी कि एनालिसिस किया, जिसके कारण ये अठारह की क्रांति हुई, जिनमें से प्रमुख थे लॉर्ड डलहौजी की राज्य हड़प नीति, जिसे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स भी कहा जाता है, और लॉर्ड वेलेजी की, वेलेजली की सहायक संधि यानी कि सब्सिडरी अलायंस। दूसरा कारण था पादरियों द्वारा ईसाई धर्म का प्रचार और अंग्रेजी भाषा में जो है पढ़ाई करवाना। इसके बाद तीसरा कारण ये था, हिंदुओं को उस टाइम में समुद्र पार करके जाना उनके धर्म के खिलाफ माना जाता था, बट काफ़ी सारे हिंदू सैनिकों को बाहर ले जाया जा रहा था, ये भी एक कारण बना। और चौथा कारण था चर्बी वाला कारतूस। इसमें गाय और सुअर की चर्बी का उपयोग किया जाता था, जो कि हिंदू और इस्लाम दोनों धर्मों में अपवित्र माना जाता था, जो कि तत्कालिक यानी कि करंट में जो कारण बना विद्रोह का। और बाकी सारे और भी कारण हैं जिन्हें हम लोग अठारह की क्रांति में सेपरेट वीडियो में अलग से पढ़ेंगे डिटेल में। तो ये एनालिसिस करके ये पता चला कि ईस्ट इंडिया कंपनी से अब भारत संभल नहीं रहा है। तो ब्रिटिश सरकार ने ईस्ट इंडिया कंपनी से कहा बेटा तुमसे ना हो पाएगा। और फिर उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे लॉर्ड डर्बी, इन्होंने अगस्त अठारह को हाउस ऑफ कॉमन्स में यानी कि जो ब्रिटेन की पार्लियामेंट है उसमें एक एक्ट पास करवाया जिसका नाम था act for the better government, और इसे ही कहा जाता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 या अठारह का भारत सरकार अधिनियम।
जिसने ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता को खत्म करके ब्रिटेन की रानी या ब्रिटिश क्राउन या ब्रिटिश सरकार के हाथों में सौंप दिया। ब्रिटेन की महारानी को भारत की साम्राज्ञी यानी कि एम्प्रेस घोषित कर दिया गया। अब देखिए ये जो साम्राज्ञी वर्ड है या एम्प्रेस वर्ड है, ये एग्जाम में पूछा गया था क्वेश्चन में, तो इसलिए मैंने आपको ये बता दिया। देखिए साम्राज्ञी का मतलब होता है महारानी, सिंपल भाषा में आप समझो साम्राज्ञी मतलब महारानी, मतलब कि ब्रिटेन की महारानी को अब भारत की महारानी घोषित कर दिया गया। तो इस एक्ट को भी हम लोग अलग-अलग डायमेंशन से समझेंगे। तो देखो यहाँ कंपनी का नियंत्रण तो खत्म हो गया था, इसकी जगह आएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नियंत्रण यानी कि कंट्रोल। और ये जो प्रोविंशियल लेजिस्लेचर है ये तो अबोलिश हो गई थी, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा था, तो इसमें भी कोई चेंजेस नहीं होंगे। और रही बात रेवेन्यू की, तो ये सभी एक्ट में एक जैसा रहेगा, तो इसकी जगह हम लोग अलग दूसरा डायमेंशन ऐड कर लेते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का। तो चेंजेस हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नियंत्रण में, प्रशासन में और सेंट्रल लेजिस्लेचर में। चलो एक एक करके देखते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कंट्रोल, तो आप लोगों को याद होगा कि पिट्स इंडिया एक्ट 1784 में डबल डबल गवर्नमेंट यानी कि दोहरा प्रशासन या दोहरा शासन आया था, वो था कोर्ट ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोलर। तो अब इसे खत्म कर दिया गया और नई पोस्ट बनाई गई secretary of state for India, मतलब कि भारत का राज्य सचिव। तो पहले राज्य सचिव बने लॉर्ड स्टेनली, जो कि पहले बोर्ड ऑफ कंट्रोलर के अध्यक्ष हुआ करते थे, लेकिन अब जो है ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बन गए। तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पहले राज्य सचिव कौन थे, तो वो थे लॉर्ड स्टेनली। और एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि किस एक्ट के माध्यम से ये जो दोहरा प्रशासन है उसको अंत किया गया था, जो कि बोर्ड ऑफ कंट्रोलर था, जो पिट्स इंडिया एक्ट में लाया गया था, तो वो था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक्ट 1858। ये ध्यान रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद प्रशासन में इनकी हेल्प करने के लिए 15 सदस्यों की इंडियन काउंसिल यानी कि भारतीय परिषद का गठन किया गया, जिसमें 8 लोग ब्रिटिश क्राउन द्वारा और 7 लोग कोर्ट ऑफ डायरेक्टर से चुने जाते थे। और ये जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे ये ब्रिटेन की पार्लियामेंट में कैबिनेट मंत्री हुआ करते थे, तो इनकी जो नेतागिरी थी वो ब्रिटेन में ही चलती थी, मीन ये वहीं पर रहते थे। और भारत में प्रशासन चलाने के लिए यानी कि प्रशासन को संभालने के लिए एक नई पोस्ट बनाई गई और वो थी वायसराय, जो कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का एजेंट हुआ करता था। तो गवर्नर जनरल को ही वायसराय कहा जाने लगा और पहले वायसराय बने Lord Canning. Very very important है। अब यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, आपसे पूछा जाएगा कि भारत का पहला वायसराय कौन था, तो वो था लॉर्ड कैनिंग। और ये भी पूछा जा सकता है कि किस एक्ट के माध्यम से भारत के गवर्नर जनरल को भारत का वायसराय कहा जाने लगा था, तो अठारह का भारत सरकार अधिनियम के माध्यम से। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट आप भूलना नहीं। और अगर आपसे ये भी पूछा जाए कि भारत का आखिरी गवर्नर जनरल कौन था, तो वो लॉर्ड कैनिंग ही था। ओके, और देखिए इनकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल हुआ करती थी जिसमें चार मेंबर हुआ करते थे, मतलब इसमें कोई चेंजेस नहीं हुआ, एग्जीक्यूटिव काउंसिल में पहले भी चार मेंबर ही हुआ करते थे। अगर बात करें सेंट्रल लेजिस्लेचर के बारे में तो इसमें केवल जो गवर्नर जनरल था उसकी जगह वायसराय आ गया, ठीक है, और बाकी और कोई चेंजेस नहीं हुआ, वो मिनी पार्लियामेंट वैसे की वैसे ही है। तो अब इस एक्ट के माध्यम से कई सारे चेंजेस तो हो गए, पर भारत की जनता अभी कंफ्यूज थी कि आखिर ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन जा रहा है और महारानी का शासन आ रहा है, आखिर इससे फ़र्क क्या पड़ेगा भारत पर। इन सब का जवाब देने के लिए लॉर्ड कैनिंग ने नवंबर अठारह में इलाहाबाद के मिंटो पार्क में एक दरबार लगाया और इसमें राजा रजवाड़ों को, जमींदारों को, सिख को और सभी लोगों को बुलाया और लोगों को क्वींस विक्टोरिया के बिहाफ में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट को समझाया और कहा, सुनो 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 भारतवासियों सुनो, आज से ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त हुआ, अब से महारानी ही भारत के शासन को संभालेंगी। इस स्पीच को कहा जाता है क्वींस प्रोक्लेमेशन, यानी कि मैनिफेस्टो ऑफ क्वीन या महारानी का घोषणा पत्र। अब देखो हम लोग तो इंडियन से, हमें तो हर चीज़ में अपना फ़ायदा देखना होता है, तो हमने वायसराय से बोला कि ये घोषणा वगैरह तो ठीक है, बट इससे हमें क्या फ़ायदा होने वाला है। लॉर्ड कैनिंग ने बोला, अरे बाबा रुको जरा, सब्र करो, वही आगे बता रहा हूँ। देखिए इससे फ़ायदा ये होगा कि जो ये डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स है, यानी कि जो हड़प नीति है, इसको ख़त्म कर दिया जाएगा। अब नए क्षेत्रों पर कोई कब्जा नहीं होगा और जो देसी रियासतें हैं उनकी स्थिति जैसी है वैसी ही रहेगी। आम आदमी को ब्रिटिश गवर्नमेंट में जॉब करने को मिलेगा और योग्यता के आधार पर उनको जो है जॉब दी जाएगी। तीसरा बेनिफिट ये होगा कि ईस्ट इंडिया कंपनी की आर्मी में काम कर रहे जो सैनिक हैं उनको ब्रिटिश आर्मी में ले लिया जाए ले लिया जाएगा और सभी लोगों को बराबर न्याय मिलेगा और सबको सभी धर्म मानने का जो है वो आज़ादी होगी। कोई भी कहीं पर भी घूम सकता है, पूरे देश में आ जा सकता है। तो ये वो बेनिफिट थे जो कि अठारह के एक्ट के माध्यम से मिले थे। इनमें से एक एग्जाम में पूछा भी गया है कि जो देसी राजे रजवाड़े हैं उनकी स्थिति जो है पहले जैसी ही रहेगी। ये क्वेश्चन एग्जाम में भी पूछा गया है, बाकी भी आप लोग ध्यान रखना। तो पिचासी साल से चल रही ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन में कई सारे स्ट्रक्चर और सिस्टम थे जिसमें सुधार की ज़रूरत थी। इसलिए अठारह के बाद एक के बाद एक तीन काउंसिल एक्ट आए। एक आया तीन साल बाद इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 और फिर आया इकतीस साल बाद इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 और फिर 17 साल बाद आया इंडियन काउंसिल एक्ट 1909। तो सबसे पहले बात करते हैं इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 के बारे में। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो नियंत्रण है उसमें कोई चेंजेस नहीं हुआ, बाकी सब में हमको चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो चलिए एक एक करके हम लोग पढ़ते हैं। तो प्रशासन में क्या क्या चेंजेस हुए। ये जो वायसराय था इनकी कार्यकारी परिषद यानी कि जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसमें चार मेंबर होते थे और इसका विस्तार किया गया और एक और मेंबर इसमें जोड़ दिया गया। और बहुत बड़ा चेंजेस ये हुआ कि लॉर्ड कैनिंग द्वारा विभागीय प्रणाली यानी कि जो मंत्रिमंडल है, इंग्लिश में इसको बोलें पोर्टफोलियो की शुरुआत की गई। मतलब कि सभी मेंबर को अलग-अलग मंत्रालय दे दिए गए, जो कि आज के टाइम भी दिए जाते हैं। तो ये विभाग थे गृह, सैन्य, कानून, राजस्व और वित्त मंत्री। और 1874 में लोक निर्माण यानी कि पब्लिक वर्क्स को भी ऐड कर दिया गया, जो कि आज भी सस्टेन करता है पीडब्ल्यूडी के नाम से, यानी कि पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट के नाम से। तो आप देखो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए आपसे पूछा जाए कि विभागीय प्रणाली या मंत्रिमंडल या पोर्टफोलियो की शुरुआत किसके माध्यम से की गई थी, तो लॉर्ड कैनिंग के माध्यम से की गई थी। और किस एक्ट के माध्यम से करी गई थी, तो वो 1861 के काउंसिल एक्ट के माध्यम से की गई थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। इसके बाद एक बड़ा चेंज ये हुआ कि ये जो वायसराय है इसको इमरजेंसी के टाइम अध्यादेश यानी कि ऑर्डिनेंस जारी करने की शक्ति मिल गई थी और ये अध्यादेश छः महीने के लिए वैलिड होता था। और हमारे संविधान में ये पावर किस किस को मिली है, ये मिली है राष्ट्रपति को और हमारे गवर्नर यानी कि राज्यपाल को। तो राष्ट्रपति के पास ये जो पावर है ये आर्टिकल 123 देता है और गवर्नर को ऑर्डिनेंस की पावर जो मिलती है वो आर्टिकल 213 के माध्यम से मिलती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इनको भी आपको ध्यान रखना है। बट यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान देनी होगी, इसे आप लोग नोट भी कर लो कि भारत के जो राष्ट्रपति है उनको अध्यादेश जारी करने की शक्ति वो किस एक्ट से प्रेरित है, तो वो वहाँ पर आंसर आएगा आपका 1935 का भारत सरकार अधिनियम, ना कि 1861 का इंडियन काउंसिल एक्ट। ये छोटा सा फैक्ट है बट आपको ध्यान रखना है क्योंकि यूपी पीसीएस 2008 में ये क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा गया है। तो वहाँ पर जो राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति है ना वो किससे इंस्पायर्ड है, वो है 1935 के भारत शासन अधिनियम से। ध्यान रखना, एक फैक्ट से आपका पूरा क्वेश्चन गलत हो सकता है। ओके, अब बात करते हैं हम लोग केंद्रीय विधानमंडल के बारे में। तो देखिए पहले ये जो छह विधान पार्षद हुआ करते थे इनके पद को खत्म कर दिया गया। अब इनकी जगह 6 से 12 एडिशनल मेंबर यानी कि अतिरिक्त सदस्य को जोड़ा गया। ये सदस्य दो तरह के होते थे, सरकारी यानी कि ऑफिशियल और गैर सरकारी यानी कि नॉन ऑफिशियल। और इन सदस्यों की परिषद को विस्तारित परिषद यानी कि एक्सटेंडेड काउंसिल कहा जाता था। और इनमें पहली बार गैर सरकारी के रूप में सन अठारह में लॉर्ड कैनिंग द्वारा तीन भारतीयों को जोड़ा गया और वो थे बनारस के राजा पटियाला, पटियाला के महाराजा और सर दिनकर। वहीं वायसराय की जो कार्यकारी परिषद यानी कि जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसमें छः लोग ऐड हुए थे, तो अब इनकी संख्या हो गई थी आठ। तो ये जो 16 से 17 लोग हैं यही भारत के लिए कानून बनाते थे और यही सबको मिलकर जो है लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी कि विधान परिषद कहा जाता था। अगेन ये भी एक मिनी पार्लियामेंट थी।
इस मिनी पार्लियामेंट में वित्तीय चर्चा अलाउ नहीं थी और बजट भी प्रस्तुत नहीं कर सकते थे। ये जो विस्तारित परिषद थी, इसके सदस्य कार्यकारी परिषद यानी कि जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसके सदस्यों से कोई भी प्रश्न नहीं पूछ सकते थे। और ये जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी इसमें अभी तक कोई भी भारतीय भाग नहीं ले सकता था। अभी देखो आगे जो है भारतीय भी इसमें शामिल होंगे, तो आप ध्यान रखना कि जो 1861 का एक्ट था इसमें जो है कोई भी भारतीय एग्जीक्यूटिव काउंसिल में भाग नहीं ले सकता था। भारतीय सिर्फ विस्तारित परिषद में जो है भाग लेते थे। अब देखो क्वेश्चन कैसे बनते हैं यहाँ से। एक क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है कि किस एक्ट के माध्यम से भारतीय प्रतिनिधियों को कानून बनाने की प्रक्रिया में शामिल किया गया था, तो वो था इंडियन काउंसिल एक्ट 1861। अब बात करते हैं प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के बारे में। तो इसे वापस से जो है रिवाइव करा गया और इसमें तीन प्रोविंस और ऐड कर दिए गए, जिसमें थे Punjab, Bengal, north west frontier province. अब, अब ये भी जो है कानून बना सकते थे, तो यहाँ पर भी अब विधान परिषद स्थापित कर दी गई और स्थापित करने की शक्ति जो है वो गवर्नर जनरल या वायसराय को दे दी गई। अब देखिए जो 1850 एक्ट, 1858 के एक्ट के बाद जो है आपने देखा था कि गवर्नर जनरल को वायसराय कहा जाने लगा था, लेकिन आप ध्यान रखिए यहाँ पर कि जो गवर्नर जनरल है उसकी पोस्ट को समाप्त नहीं किया गया था। तो आप लोग कई बार कई बुक में देखेंगे कि अठारह के बाद के एक्ट में के बाद भी जो वायसराय को है वो गवर्नर जनरल कहा जा रहा है। तो दोनों एक ही वर्ड है, ठीक है, दोनों एक ही आदमी की बात हो रही है, इसमें आप कंफ्यूज मत होना, क्योंकि क्वेश्चन में भी कई बार पूछा जाएगा, वहाँ पे वायसराय की जगह अगर ऑप्शन में गवर्नर जनरल भी लिखा है तो वो आंसर सही होगा, ठीक है, इसको ध्यान रखना, छोटा सा फैक्ट है। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। वायसराय और जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी जो भी कानून पास करती थी, तो ये जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है वो अपने कार्यों के लिए ब्रिटिश संसद के प्रति उत्तरदायी होता था और भारत के प्रशासन पर इसका संपूर्ण नियंत्रण था। उसी का वाक्य जो है वो अंतिम माना जाता था। वो चाहे तो एग्जीक्यूटिव काउंसिल के किसी भी कानून को जो है वो खारिज कर सकता था। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप ध्यान रखना। अब बात करते हैं हम लोग इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 के बारे में। तो देखिए सन 1885 में कांग्रेस की स्थापना हुई, तो इसने डिमांड रखी कि इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 जो था उसमें प्रोविंशियल लेजिस्लेचर और जो सेंट्रल लेजिस्लेचर था उसमें कुछ चेंजेस होना चाहिए। तो फिर लाया गया इंडियन काउंसिल एक्ट नाइन 1892। तो चलो इसको देखते हैं। सेंट्रल लेजिस्लेचर, तो इसमें क्या-क्या चेंजेस हुए? देखिए ये जो अतिरिक्त सदस्य थे इनकी संख्या बढ़ा दी गई और अब ये हो गई थी 10 से 16, और इसमें 6 सरकारी होते थे और 10 गैर सरकारी होते थे। इसके अलावा अब इसी मिनी पार्लियामेंट में वित्तीय चर्चा हो सकती थी और अब बजट भी प्रस्तुत कर सकते थे। भारतीय सदस्यों को बजट पर बहस करने का अधिकार प्रदान किया गया था और उनके पास वोट देने का अधिकार नहीं था। तो ध्यान रखना है, वो बजट पर बहस कर सकते थे पर वो वोट नहीं दे सकते थे। ये जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है इसमें भी अभी कोई भारतीय भाग नहीं ले सकता था।
भारत परिषद में सरकारी और जो मनोनीत सदस्य थे उन्हीं का ही प्रभुत्व रहा। अब बात करते हैं प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के बारे में। यहाँ पर भी सेंट्रल की तरह ही सिस्टम था, बस इसमें एक चेंजेस ये हुआ कि इनकी विधायिका में जो अतिरिक्त सदस्य थे वो अब इलेक्टेड होकर आने लगे, मतलब कि इलेक्शन के माध्यम से चुने जाने लगे, मतलब कि अप्रत्यक्ष निर्वाचन पद्धति की शुरुआत हो गई थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप लोगों को ध्यान रखना है कि अप्रत्यक्ष चुनाव की शुरुआत किस एक्ट के माध्यम से हुई थी, इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 के माध्यम से। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। देखिए, इस एक्ट के माध्यम से भारतीयों की संख्या जो है वो बढ़ा दी गई थी और रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट यानी कि प्रतिनिधि सरकार की तरफ यह पहला कदम था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना है। चलिए अब बात करते हैं इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 के बारे में। देखिए, इसे मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम भी कहा जाता है। अब ये जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे ये सीनियर होता था और उसका नाम पहले आएगा। अब बात करते हैं इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 के बारे में। इसे मार्ले मिंटो सुधार भी कहा जाता है। अब ये जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हुआ करते थे ये तो सीनियर होता था, तो उसका नाम जो है वो पहले आएगा। तो इसमें मॉर्ले जो है वो राज्य सचिव यानी कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट होता था और जो मिंटो है उस समय के वायसराय होते थे। तो हुआ क्या, 1906 में ब्रिटेन में लिबरल पार्टी की सरकार आई, जिससे उम्मीद की जा रही थी कि भारत में अब कई सारे सुधार ये करेगी, मतलब कि भारत का कई सारा भला करेगी। वहीं 1906 में मुस्लिम लीग भी बन गई, जिसने डिमांड रखी पृथक निर्वाचन की, यानी सेपरेट इलेक्टोरेट की। तो इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अगला काउंसिल एक्ट 1909 में आया। तो इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नियंत्रण को छोड़ के बाकी सब में चेंजेस हुए। प्रशासन में क्या-क्या चेंजेस हुआ, देखो ये जो वायसराय था इसकी जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी इसमें अब एक मेंबर भारतीय होगा और पहले भारतीय मेंबर बने सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा, यानी कि सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। तो दोनों नाम एक ही के हैं, आप ध्यान रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा जा सकता है कि एग्जीक्यूटिव काउंसिल का पहला भारतीय मेंबर कौन था, तो सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा थे। ओके, सेंट्रल लेजिस्लेचर, तो इसमें जो अतिरिक्त सदस्य थे इनकी संख्या बढ़ा दी गई और अब ये हो गई थी 16 से 60, तो जिसमें 28 सरकारी और 32 गैर सरकारी, और इन गैर सरकारी में से कुछ इलेक्टेड थे, तो ये भी पहली बार हुआ। तो विधान परिषद में मेंबर अब इलेक्टेड होकर आने लगे और ये चुनाव जो था वो अप्रत्यक्ष हुआ करता था। इस एक्ट के माध्यम से भारतीयों को बजट पर वोट देने का अधिकार मिल गया था और जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी उसमें भारतीय भी भाग ले सकते थे और जो अतिरिक्त सदस्य थे ये अब एग्जीक्यूटिव काउंसिल से पूरक प्रश्न कर सकते थे। प्रोविंशियल लेजिस्लेचर, अब यहाँ पर 7 जगह में प्रांतीय विधानमंडल बना दिए गए। बॉम्बे, मद्रास, यूपी, बंगाल में एडिशनल मेंबर की संख्या 50 कर दी गई और बर्मा, पंजाब, असम में 30।
इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात करते हैं। देखिए, सांप्रदायिक निर्वाचन को प्रस्तुत किया गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि किस एक्ट के माध्यम से सांप्रदायिक निर्वाचन को इंट्रोड्यूस किया गया था, तो आपको ध्यान रखना है 1909 के मार्ले मिंटो रिफॉर्म के माध्यम से। पहली बार मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक निर्वाचन की शुरुआत की गई और जो लॉर्ड मिंटो हैं उनको सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक किसे कहा जाता है, लॉर्ड मिंटो को, मिंटो को कहा जाता है। देखिए, महात्मा गांधी जी का इस एक्ट के बारे में एक कथन है, उन्होंने कहा था कि मार्ले मिंटो सुधार ने ही भारत का सर्वनाश किया है। तो अब हम लोग बात करते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के बारे में, जिसे मोन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहा जाता है। इसमें मोन्टेग्यू सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे और जो चेम्सफोर्ड थे वो वायसराय। तो हुआ क्या, सन 1914 में वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो गया और ये 1918 तक चला और इसमें भारतीयों ने ब्रिटिशर्स का सपोर्ट किया और सोचा कि इसके बदले में जो है ब्रिटिशर्स भारत की डिमांड को मानेंगे। और फिर 1916 में लखनऊ पैक्ट हुआ जिसमें कॉमन डिमांड रखी गई और इसी तर्ज पर इन डिमांडों को नए राज्य सचिव मोन्टेग्यू ने ब्रिटिश की पार्लियामेंट में प्रस्तुत किया, जिसे अगस्त डिक्लेरेशन या अगस्त घोषणा कहा जाता है। ध्यान रखिए, ये अगस्त घोषणा है, अगस्त प्रस्ताव नहीं। अगस्त प्रस्ताव 1940 में आया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना है। इस घोषणा में बात की गई कि भारत में अब आगे भारत की जनता द्वारा चुनी हुई सरकार ही बनेगी। और फिर 1918 में वर्ल्ड वॉर वन भी समाप्त हो गया और फिर 1919 में आया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक्ट 1919, मोन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। पहली बार किसी एक्ट में हमें प्रस्तावना देखने को मिली।
तो इस
प्रस्तावना में इस एक्ट का उद्देश्य लिखा था कि भारत को एक प्रतिनिधि सरकार या रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट देना है, पर वो फिर भी भारत सरकार के अधीन ही रहेगा। तो इसमें सभी चीज़ों में चेंजेस हुए, चलो एक एक करके देखते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नियंत्रण, तो भारत में जो ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट था ना, ये ब्रिटेन में रहता था, पर इसे वेतन जो है वो भारत की संचित निधि से मिलता था। तो भारत के लोगों ने कहा ब्रिटिशर से या ब्रिटिश सरकार से कि इनका वेतन तो भारत की संचित निधि से क्यों देते हो भाई साहब, ये तो वहाँ रहता है, वहाँ की सरकार को देना चाहिए। तो ब्रिटिश सरकार ने कहा ये आपके यहाँ राजनीतिक, प्रशासनिक और एजेंसी वर्क भी तो करता है, बट कोई ना आपको पसंद नहीं तो अब हम सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के वेतन को ब्रिटिश गवर्नमेंट देगी और भारत में एक अलग बॉडी बनाई जाएगी हाई कमिश्नर फॉर इंडिया के नाम से, जो कि अब एजेंसी वर्क करेगी, बट इसका जो वेतन है वो भारत की संचित निधि से ही दिया जाएगा।
तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, हाई कमिश्नर फॉर इंडिया किस एक्ट के माध्यम से बनाया गया था? मोन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम के माध्यम से बनाया गया था। चलो अब बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। तो यहाँ जो ये वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी, इसमें तीन भारतीयों को शामिल कर दिया गया था। सेंट्रल लेजिस्लेचर, अब देखो मार्ले मिंटो सुधार में कुछ ऐसी थी विधानसभा या विधान परिषद जो थी हमारी, तो अब हुआ क्या, ये जो सेंट्रल लेजिस्लेचर है इसे बाइकैमरल यानी कि द्विसदनात्मक कर दिया गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि जो केंद्रीय विधानसभा है या केंद्रीय सेंट्रल लेजिस्लेचर है, इसको बाइकैमरल या द्विसदनात्मक किस एक्ट के माध्यम से कर लिया गया था? मोन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के माध्यम से कर दिया गया था, जिसमें एक होगा राज्य परिषद जिसमें 60 सदस्य होंगे, इसे उच्च सदन भी कहते हैं, और दूसरा होगा विधानसभा यानी कि लेजिस्लेटिव असेंबली जिसे निम्न सदन भी कहते हैं। इसमें 145 सदस्य होते होते थे जिनका कार्यकाल तीन साल का होता था, जिसमें 104 लोग निर्वाचित और 41 लोग नॉमिनेट यानी कि मनोनीत होकर आते थे। वहीं उच्च सदन के सदस्यों का कार्यकाल पाँच साल का होता था, जिसमें 33 निर्वाचित और 27 मनोनीत होकर आते थे। तो गाइस अब कुछ समझ में आ रहा है, हमारी जो ये पार्लियामेंट है ये केवल एक दिन में नहीं बनी, बल्कि ये धीरे-धीरे इवॉल्व हो रही है। और अब अब भी क्या ये कहना सही होगा कि हमारा संविधान कॉपी पेस्ट है? पूरी तरह से नहीं। तो ये जो दोनों सदन थे इनका अधिकार समान होते थे, इनमें सिर्फ एक अंतर ये था कि बजट की स्वीकृति प्रदान करने का अधिकार केवल निचले सदन को, या आज के टाइम में कह दो ये लोकसभा के पास है जो, तो निचले सदन को ही था, और कोई भी बिल को पास करने के लिए दोनों सदनों से होकर जाना होता था। और अगर कोई बिल किसी एक सदन से पास नहीं हो रहा है तो उसके लिए इस कंडीशन में जो एक अलग-अलग ज्वाइंट कमेटी बनाई जाती थी जो कि इस कंडीशन को हैंडल करेगी। प्रोविंशियल लेजिस्लेचर, अब देखो 1909 के एक्ट में सात जगह पर प्रांतीय विधानमंडल होते थे और इनके अतिरिक्त सदस्यों की संख्या भी बढ़ा दी गई थी। तो अब चेंज ये हुआ कि दो और प्रोविंस जोड़ दिए गए, बिहार, उड़ीसा एक साथ और सेंट्रल प्रोविंस। इसके अलावा प्रांतों में डायआर्की प्रस्तुत कर दी गई। डायआर्की मीन डबल गवर्नमेंट, द्वैध शासन। अब ये कैसे है इसको समझते हैं हम लोग। तो आप लोगों को पता है कि जो सेंट्रल लेवल पर भी कानून बनते थे और प्रोविंशियल लेवल पर भी, पर किस विषय पे कौन कानून बनाएगा इसको लेकर कभी-कभी कॉन्फ्लिक्ट हो जाता था। तो इन विषयों को दो भाग में बांट दिया, बांट दिया गया। एक परिसंघ विषय जिसे सेंट्रल सब्जेक्ट भी आप कह सकते हो, और जिसमें आते थे जैसे कि सैन्य हो गया, विदेश नीति हो गए, वित्त या फाइनेंस से रिलेटेड कोई विषय सब्जेक्ट हो गए, और दूसरे थे प्रांतीय विषय जो कि स्टेट लिस्ट भी आप कह सकते हो। आज के टाइम में जो राज्य सूची और संघ सूची होती है ना, वैसा ही।
तो ये जो प्रांतीय विषय थे इनको भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया था। आरक्षित विषय जिसे इंग्लिश में रिजर्व सब्जेक्ट कहते हैं, दूसरे थे हस्तांतरित विषय ट्रांसफर सब्जेक्ट। और इन विषयों में आरक्षित विषय को मैनेज करने के लिए गवर्नर और एग्जीक्यूटिव काउंसिल होती थी और हस्तांतरित विषय को गवर्नर और मंत्री मिलकर मैनेज करते थे। तो यहाँ पर एक तरह से देखा जाए तो दो बॉडी हो गई थी जो कि प्रांतों को मैनेज करती थी, इसलिए कहा गया कि प्रांतों में द्वैध शासन यानी कि डायआर्की प्रस्तुत की गई और प्रांतों में द्वैध शासन का जनक लियोनस कार्टियस को कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, अगर आपसे पूछा जाए कि प्रांतों में डायआर्की यानी कि द्वैध शासन किस एक्ट के माध्यम से इंट्रोड्यूस किया गया था, तो 1919 के मोन्टेग्यु चेम्सफोर्ड सुधार के माध्यम से। ओके, और द्वैध शासन का जनक किसे कहा जाता है? लियोनस कार्टियस को कहा जाता है। ध्यान रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। चलो अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। इस एक्ट के माध्यम से लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान किया गया। अब देखो ये क्रोनोलॉजी बहुत ध्यान से सुनना है, ठीक है। तो इस एक्ट के माध्यम से लोक सेवा आयोग यानी कि पब्लिक सर्विस कमीशन का गठन किया गया और इसमें सुधार के लिए 1923 में ली आयोग यानी कि ली कमीशन बनाया गया और इसके सुझावों पर ही 1 अक्टूबर 1926 को केंद्रीय लोक सेवा आयोग सेंट्रल पब्लिक सर्विस कमीशन का गठन किया गया, जिसके अध्यक्ष थे सर रोज वार्कर। सर रोज वार्कर का नाम आपको याद रखना है, ठीक है। और फिर 1935 के एक्ट के माध्यम से इसे संघीय लोक सेवा आयोग यानी कि फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन कहा जाने लगा और 1950 में यही बना UPSC, union public service commission. तो ये क्रोनोलॉजी अच्छे से याद रखना, आपके माइंड में जो है अच्छे से क्लियरिटी आ जाएगी। भारत में पहली बार महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिला, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। प्रत्यक्ष चुनाव की भी शुरुआत की गई थी। अभी देखिए, अभी तक जो चुनाव हो रहे थे वो अप्रत्यक्ष हो रहे थे, इनडायरेक्ट हो रहे थे। अब किस एक्ट के माध्यम से जो है डायरेक्ट इलेक्शन की जो है वो स्टार्ट हो गए थे, वो था 1919 का एक्ट। ओके, और इस एक्ट का जो है रिव्यू करने के लिए 10 साल बाद साइमन कमीशन आएगा और इस एक्ट के माध्यम से सांप्रदायिक आधार पर सिख, ईसाई, एंग्लो इंडियन को भी जो है प्रत्यक्ष चुनाव की व्यवस्था कर दी गई। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इससे पहले के एक्ट में हम लोगों ने पढ़ा था कि जो सिर्फ मुसलमान है उनको प्रत्यक्ष चुनाव की अधिकार था, बट अब जो है एंग्लो इंडियन, सिख और ईसाई भी इसमें ऐड हो गए थे। तो अब बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्ट के बारे में, जिसको बहुत ध्यान से सुनना, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक्ट 1935। तो ये आया कैसे, पहले इसको देख लो। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक्ट 1999 की समीक्षा करने के लिए 10 साल बाद साइमन कमीशन आना था, पर यह 2 साल पहले आ गया, 1927 में आ गया था।
इसमें कोई भारतीय ना होने के कारण इसके विरोध में लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई और इसका बदला भगत सिंह ने ले लिया, पर इन्हें भी फांसी हो गई। तो भारतीय डिमांड को ध्यान में रखते हुए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बोले कि आप लोगों भी अपनी रिपोर्ट तैयार करिए और हमें भेजिए, हम उस पर चर्चा करेंगे। तो मोतीलाल नेहरू ने सन 1928 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करी, जिसे नेहरू रिपोर्ट कहा जाता है। इसी में ही पहली बार हमारे फंडामेंटल राइट की बात की करी गई थी और वहीं जिन्ना ने भी अपने 14 पॉइंट दे दिए थे। तो साइमन कमीशन, नेहरू रिपोर्ट और जिन्ना के 14 पॉइंट पर डिस्कशन करने के लिए इंग्लैंड में 1930 से लेके 1932 तक तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई, मतलब कि तीन गोलमेज सम्मेलन हुए, जिसमें बी आर अंबेडकर ने तीनों में शामिल हुए थे। लेकिन जो महात्मा गांधी थे ये केवल सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में ही शामिल हुए थे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा भी गया है कि कौन जो है कौन सी गोलमेज सम्मेलन में शामिल हुआ था। और इन कॉन्फ्रेंस के आधार पर ही 1935 में भारत सरकार अधिनियम लाया गया। देखिए इसमें कोई प्रस्तावना नहीं थी और अभी तक का ये सबसे बड़ा एक्ट था। इसमें आपको 321, अ, जो है आर्टिकल देखने को मिलेंगे और 10 शेड्यूल देखने को मिलेंगे और हमारे संविधान का लगभग 50% भाग इसी से इन्फ्लुएंस होता हुआ आपको देखने को मिलेगा। तो इसमें जो है प्रशासन को छोड़कर बाकी सब में चेंजेस हुए। चलो एक एक करके हम लोग इसको देखेंगे। अच्छा, एक पॉइंट और नोट कर लो, इस एक्ट का रियल एम या उद्देश्य क्या था? इसका रियल एम था रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन देना, मतलब कि भारत को एक लिखित संविधान देना, और यही बाद में जो है इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन बना था। ये इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है हम लोग किसी और वीडियो में देखेंगे। चलिए सबसे पहले बात करते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नियंत्रण। तो ये जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, इनकी 15 सदस्य की भारतीय परिषद हुआ करती थी, जिसे खत्म करके 6 सदस्यों को रखा गया जो कि सलाहकार हुआ करते थे। और बर्मा को भी अलग कर दिया गया, बर्मा यानी कि जो म्यांमार है उसको अलग कर दिया गया। और उसके अलग होने के बाद ये जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है इसको अब secretary of state for India and Burma कहा जाने लगा। और पहले पर्सन जो ये बने थे वो थे लॉरेंस डुंडास। सेंट्रल लेजिस्लेचर, इसमें राज्य परिषद में सदस्यों की संख्या 260 कर दी और विधानसभा में 375 कर दी। और विधानसभा को अब संघीय सभा यानी कि फेडरल असेंबली कहा जाने लगा, जिसमें 125 सदस्य देसी रियासतों से और 250 सदस्य ब्रिटिश इंडिया से आते थे। वहीं राज्य परिषद में 104 सदस्य देसी रियासत से और 156 सदस्य ब्रिटिश इंडिया से आते थे। अब देखो इंपॉर्टेंट चेंज ये हुआ कि आपको पता है कि पिछले एक्ट में प्रांतों में द्वैत शासन था, तो अब ये जो द्वैत शासन है प्रांतों से छीनकर केंद्र को दे दिया गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस एक्ट के माध्यम से द्वैत शासन प्रांतों में समाप्त हो गया था, तो 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के माध्यम से। और केंद्र पर द्वैत शासन किस एक्ट के माध्यम से आया था, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के माध्यम से। बस यहाँ पर ये जो गवर्नर था, गवर्नर की जगह अब वायसराय आ जाएगा। हालांकि ये केंद्र का जो शासन है, द्वैत शासन, ये इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया था। इसके अलावा इन विषयों में एक विषय और जोड़ा गया जो था समवर्ती सूची या समवर्ती विषय। इस पर वह विषय आते थे जिनमें सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों मिलकर कानून बना सकती थी। और यहाँ पर जो सेंट्रल सब्जेक्ट है इनको फेडरल सब्जेक्ट भी कहा जाने लगा। तो ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा कि आज भी होता है। आज भी तीन सूचियाँ होती है, राज्य सूची, संघ सूची, समवर्ती सूची, स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, ठीक है। सेम वही कंसेप्ट जो है आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और अगर कोई विषय इन विषय पर नहीं आता था तो उसे अवशिष्ट विषय या रेसिडुरी सब्जेक्ट भी कहा जाता था और इन पर कानून बनाने की जो पावर थी वो वायसराय को दे दी गई। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जो रेसिड्यूरी पावर है या अवशिष्ट विषय पर जो पावर है वो किसको दी गई थी, वो वायसराय को दे दी गई थी। प्रोविंशियल लेजिस्लेचर, तो प्रांतों में अब 11 जगह प्रांत, प्रांतीय विधानमंडल बना दिए गए। उड़ीसा को बिहार से अलग कर दिया गया और सिंध को जोड़ा गया और ये जो बर्मा था इसको अलग कर दिया गया था। और कुछ विधानमंडल को अब द्विसदनीय यानी कि बाइकैमरल कर दिया गया। छह विधानमंडल थे उनको कर दिया गया था। जैसे आज होता है, आज भी लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल होती है, आपको याद होगा, ठीक है। और प्रांतीय स्वायत्तता दे दी गई, मतलब कि द्वैत शासन व्यवस्था का अंत आ, कर कर उन्होंने एक स्वतंत्र और स्वशासित संवैधानिक आधार का प्रदान किया था, मतलब आधार प्रदान किया था। ओके, चलिए अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। देखिए, अखिल भारतीय संघ का निर्माण किया था इस एक्ट के माध्यम से। यह संघ 11 ब्रिटिश प्रांतों में और 6 चीफ कमिश्नर क्षेत्रों में और उन देशी रियासतों से मिलकर बनना था जो स्वेच्छा से संघ में सम्मिलित हों। प्रांतों के लिए संघ में सम्मिलित होना अनिवार्य था, किंतु जो देशी रियासतें थीं इनके लिए ये ऐच्छिक था, उनको इसमें शामिल होना है या नहीं होना ये उनकी मर्जी होती थी। जो देशी रियासतें संघ में सम्मिलित नहीं हुई और जो प्रस्तावित संघ की स्थापना है वो संबंधित घोषणा जारी करने का अवसर आ, जो है वो आया ही नहीं। संघीय न्यायालय की व्यवस्था की गई थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि फेडरल कोर्ट किस एक्ट के माध्यम से बने थे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935।
1835 के माध्यम से बने थे। और आरबीआई की, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की भी स्थापना की गई थी। सांप्रदायिक निर्वाचन की जो पद्धति है उसका विस्तार हुआ था। अब देखो यहाँ पर ध्यान से समझो क्योंकि आप लोग यहाँ पर कंफ्यूज होंगे। देखिए इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 में क्या हुआ था, केवल मुसलमानों को पृथक चुनाव मिला था, ठीक है। फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1990 में क्या हो गया, सिख, ईसाई और एंग्लो इंडियंस को भी पृथक चुनावकरण मिल गया। उसके बाद देखें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में हुआ क्या, इसमें महिला, मजदूर और दलित लोगों के लिए भी सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया गया था। तो ये कंसेप्ट आप क्लियर रखना। अब बात करते हैं 1947 का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम। तो देखिए इस एक्ट में हुआ क्या, इस एक्ट के माध्यम से आप सभी लोग को मालूम है कि भारत और पाकिस्तान नामक के जो है दो अधिराज्य बन गए थे। और उस टाइम जो वायसराय थे माउंटबेटन थे, तो उन्होंने माउंटबेटन प्लान या माउंटबेटन योजना बनाई थी जिसके माध्यम से जो है ये सफल हो पाया था। अब देखो एक चीज़ में और कंफ्यूज होगा आपको डायआर्की के बारे में, जिसे द्वैत शासन कहते हैं। तो हम लोगों ने कहाँ का द्वैत शासन पढ़ा था? देखिए जब रेगुलेटिंग एक्ट नहीं आया था उससे पहले द्वैत शासन चलता था, निजामियत और दीवानी, तो इसको जो है रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से समाप्त कर दिया गया था। फिर पिट्स इंडिया एक्ट 1784 में द्वैत शासन फिर से आया था, बोर्ड ऑफ कंट्रोलर और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के नाम से, फिर इसको भी खत्म कर दिया गया था। देन हम लोगों ने देखा कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है 1919, उसमें जो है प्रांतों में यानी कि जो राज्य हैं, राज्यों में क्या हुआ था, डुअल गवर्नमेंट या डायआर्की इंट्रोड्यूस की गई थी। फिर ये जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का 35 का एक्ट है इसमें ये डायआर्की खत्म कर दी गई थी। तो ये जो डायआर्की है ये अब कहाँ पे चली गई थी, ये चली गई थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के 35 एक्ट के माध्यम से सेंट्रल पर यानी कि केंद्र पर। ओके, तो ये कंफ्यूजन आपको दूर रखना है। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन सिंपल पूछा जाए कि डायआर्की किस एक्ट के माध्यम से आई थी, तो आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 लगाना है, ठीक है। और अगर आपसे पूछा जाए, स्पेसिफिकली पूछा जाए कि प्रांतों में डायआर्की किस एक्ट के माध्यम से आई थी, तो 1919 के माध्यम से। केंद्र में डायआर्की यानी केंद्र में द्वैत शासन किस एक्ट के माध्यम से आया था, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के बारे में। ओके, और अगर सिंपली ना तो केंद्र दिया है और ना उसमें प्रांत दिया है तो क्या आएगा उसमें 1919 आएगा, ठीक है। बाकी इन दोनों को भूल जाइए आप, पिट्स इंडिया एक्ट और द्वैत शासन वाले को भूल जाइए। तो अब हम लोग QUICK revision करते हैं। देखिए इतना सारा मैंने आप लोग को पढ़ाया, ऑब्वियसली आपके माइंड में बर्डन हो गया होगा, चीज़ें समझ में समझ में नहीं आ रही होगी। तो एक काम करना, इसको एक बार और देख लेना। अब आपको क्या करना है, इतने सारे नोट्स नहीं बनाने होते हैं, नोट्स जो है आपका एक ही पेज का बनेगा, इतनी सारी स्लाइड का। इतनी मेहनत मैंने इसलिए करी ताकि आपको इजीली समझ में आ सके, कंसेप्ट आपको मैं दे सकूं। तो चलो QUICK revision करते हैं। देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 के माध्यम से क्या हुआ था कि जो कंपनी का शासन है वो खत्म हो गया था, क्राउन शासन आ गया था, और जो गवर्नर जनरल है उसको अब वायसराय कहा जाने लगा था। जो भारत का सचिव है उस पर उसका जो है सरकार पर नियंत्रण हो गया था। भारत का जो राज्य सचिव था, secretary of state Lord Stanley first बने थे, ठीक है। इसके बाद आया था इंडियन काउंसिल एक्ट 1861, जिसमें जो है विभागीय या मंत्रिमंडल की शुरुआत की गई थी और जो है वायसराय को अध्यादेश की शक्ति दी गई थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। इसके बाद आया था इंडियन काउंसिल एक्ट 1892, जिसमें जो है वार्षिक बजट पर जो है बहस कर सकते थे, पर वोट देने का अधिकार नहीं हुआ, नहीं था। और अप्रत्यक्ष चुनाव की जो है नींव रखी गई थी, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद आता है इंडियन काउंसिल एक्ट 1909, सांप्रदायिक पृथक चुनाव को इंट्रोड्यूस किया गया और मुस्लिम के लिए इंट्रोड्यूस किया गया था और द्विसदनात्मक विधानसभा इंट्रोड्यूस की गई थी, मतलब कि उच्च सदन और निम्न सदन हुआ करते थे। वो किस एक्ट के माध्यम से? 1909 के माध्यम से। ओके, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। इसी को ही जो है मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम कहा जाता है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, जिसमें जो है डायआर्की इंट्रोड्यूस की गई थी प्रांतों में। ओके, और इसको मोन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहा जाता है और महिलाओं के लिए वोट दिया गया था, वोट का अधिकार दिया गया था। ओके, इसके बाद आता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, very very important. इसमें अखिल भारतीय संघ की स्थापना की गई थी और केंद्र में द्वैत शासन आ गया था और प्रांतों में द्वैत शासन खत्म हो गया था इस एक्ट के माध्यम से। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और ध्यान रखना है कि जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन है, ये जो है डीपीएसपी जो है वो इसी से इंस्पायर है। मतलब कि अगर आपसे पूछा जाए कि directive principle of state policy, राज्य की नीति निदेशक तत्व जो है वो किस एक्ट से इंस्पायर है, तो वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एक्ट 1935 के इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन से इंस्पायर्ड है। ये आपको ध्यान रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है और पूछा भी गया है। और देखिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और ध्यान रखो, ये जो प्रांतीय स्वायत्तता है ये एक निर्वाचित विधायिका के प्रति उत्तरदायी सरकार के साथ होती थी। जवाहरलाल नेहरू का एक कोट है, जवाहरलाल नेहरू ने इस एक्ट को दासता का चार्टर, चार्टर ऑफ स्लेवरी भी कहा है। और देखिए आज के टाइम में ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर है ना सेंट्रल और स्टेट के बीच में, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ना ये जो आ, इसका जो आधार है ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर का, ये 1935 के एक्ट के माध्यम से ही लिया गया है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। इसके बाद जो है इंडिपेंडेंट इंडिया एक्ट आया था, जिसके माध्यम से भारत और पाकिस्तान नाम के जो है दो अधिराज्य बने थे। ओके, तो ये जो है एक पेज में आपका मैंने पूरा रिवाइज कर दिया। तो चलो अब हम लोग test लगाते हैं और देखते हैं कि आप लोग कितने क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई थी? तो इसका आंसर आएगा भारत परिषद अधिनियम 1861। सूची वन को सूची टू से सम्मिलित कीजिए। तो देखिए जो अगस्त अगस्त घोषणा है ये किसके द्वारा की गई थी? लॉर्ड मॉन्टेग्यू के माध्यम से की गई थी। ये मैंने आपको बताया था पहले कि आप ध्यान रखना, अगस्त प्रस्ताव नहीं है, ये अगस्त घोषणा है। तो अगर आप पहले ही याद कर लेते हैं या पहले ही आप लोग को माइंड में आ जाता है कि अगस्त घोषणा लॉर्ड मॉन्टेग्यू ने की थी, तो आप सही ऑप्शन तक पहुंच जाएंगे। तो ए आंसर इसका आ जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है कि महारानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी नियुक्त किया गया, तो किस एक्ट के माध्यम से किया गया था? 1858 के एक्ट के माध्यम से किया गया था। साम्राज्ञी विक्टोरिया ने अठारह की घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीज़ें दिए जाने का आश्वासन दिया था। निम्न आश्वासनों में से कौन सा ब्रिटिश शासन ने पूरा किया था? तो रियासतों को हड़पने की नीति समाप्त कर दी थी, या देसी रजवाड़ों या यथाशक्ति स्थिति बनाए रखी जाएगी, या भारतीयों या यूरोपियों सभी प्रजा को समान व्यवहार मिलेगा, या भारतीयों के सामाजिक व धार्मिक विश्वासों में कोई हस्तक्षेप नहीं होगा। तो इसका सही आंसर आएगा बी, देसी रजवाड़ों की यथा स्थिति बनाए रखी जाएगी। अगला क्वेश्चन है, मिंटो मोर्ले सुधार का उद्देश्य क्या था? तो ध्यान करिए कि मिंटो मोर्ले सुधार का क्या उद्देश्य था। तो ये जो आया था ये तो 1909 में आया था, तो इसका उद्देश्य था पृथक निर्वाचन प्रणाली। ओके, मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष में पारित हुआ था? 1909 में हुआ था। मुसलमानों के लिए अतिरिक्त निर्वाचन मंडल प्रारंभ किसके द्वारा लाया गया था? तो वो लाया गया था मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम के द्वारा। तो ये आपको ध्यान रखना है। देखिए एक ही क्वेश्चन जो है अलग-अलग तरीके से पूछा जा रहा है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, 1909 में इंडियन काउंसिल एक्ट में किस बात की व्यवस्था की गई थी? तो सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की बात की गई थी। तो देखिए एक ही क्वेश्चन जो है वो अलग-अलग तरीके से पूछा जाएगा, बट हमने तो कंसेप्ट हमारा क्लियर कर लिया है, कर लिया है, तो कैसा भी पूछे। ओके, मोन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में प्रावधानों का सार था, तो क्या था? राज्यों में जो है, प्रांतों में जो है वो दोहरा शासन दिया जाएगा, डायआर्की इंट्रोड्यूस की गई थी 1919 में। भारत का संविधान लागू होने तक स्वतंत्रता के पश्चात इसका शासन किसके अंतर्गत चलाया गया था? तो देखिए 1935 के भारत सरकार अधिनियम के अनुसार ये चलाया गया था। भारतीयों को वर्ष 1947 में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना निम्न में से किस नाम से जानी जाती है? तो माउंटबेटन योजना के नाम से वो जानी जाती है। कौन सुमेलित नहीं है? देखिए अगर ये आप लोगों ने बता दिया तो मुझे समझ में आ जाएगा कि मेरी मेहनत सफल हो गई है। तो इसका आंसर जो है आप लोग कमेंट करके बताना, ओके, आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ। अगला क्वेश्चन है, हाँ ये अगला क्वेश्चन भी जो है आप लोग को कमेंट करके बताना है। ये दो क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, ये दो क्वेश्चन के आंसर अगर आप लोग कमेंट करके बता देते हैं तो समझ लूँगा कि बस हो गई अपनी सब मेहनत सफल हो गई। चलो अगला क्वेश्चन है, अखिल भारतीय महासंघ स्थापित किया गया था तो 1935 में। और इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम में केंद्र में द्वैत शासन आया था? यहाँ पर केंद्र वर्ड यूज किया है तो 1935 आएगा। संघीय प्रणाली यानी कि फेडरल जो है सिस्टम का पहला प्रयास भारत सरकार अधिनियम द्वारा किया गया था तो 1935 में। किस अधिनियम में की प्रमुख विशेषता प्रांतीय स्वायत्तता थी 1935 की। भारत में सचिव का पद किसके द्वारा निर्मित किया गया था? तो अठारह के माध्यम से। तो गाइस ये थे कुछ क्वेश्चंस। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, मेरी मेहनत आपको अच्छी लगी होगी। तो इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने का आइडिया बुरा नहीं है, और अपने दोस्तों का भला करने के लिए इस वीडियो को शेयर जरूर करना, और मुझे थोड़ा सा मोटिवेट करने के लिए वीडियो को लाइक और प्यारा सा कमेंट करना मत भूलना। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।